जोधाबाई किसी प्रकार की इतिहासिकता का दावा नहीं करता। अत्कालीन प्रस्थितियों को दर्शाने के लिए आवश्यक और उचित नाठकिये रुपांतर किये गए हैं। इतिहासिक रूप से जोधाबाई के स्थान पर हरका भाई हीर कुमर जैसे नाम इतिहास में प्रचलित हैं। ये दाराबाई किसी भी सामाजिक परमपरा और पारिवारिक संबंदों का इतिहासिक दावा नहीं करता है। इसका उद्देश किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेश पहुंचाना नहीं है. खेलने के लिए शत्रच और चॉसर. तो बताईए, या खेलना पसंद करेंगे. उन चॉसर खेलना पसंद करेंगे. ठीक है. जला, जाम नौश परमाएंगे आप? आज में जाम परमाने में कोई हर्स नहीं. आज हम, आज हम नशे में खेल खेलना जाएंगे. शेहन शाह के हम खुद करेंगे. लगता है महामंगा ठीक कह रही थी. कुछ तो है, जो जलाल को परिशान कर रहा है. हम आपके लिए जाम पेश करते हैं. लिए जाएंगे जलाल, आपने इस कदर जाम पीना कबसे शुरू कर दिया? जरा आराम से. जाने रुके आज बहुत प्यासे लगी थी. आज हम दिल खोल कर पीना चाहते हैं. जाते हैं आज आप भी हमारे साथ जाम पी हैं. तेशर, आपकी ख्वाइश को हम कैसे ना कार सकते हैं? जरूर. चलिए, अब खेल शुरू करें. क्या हुआ है, जोधा? आज आप इस भाद दी? अंदकार में क्यों बैठी हो? क्योंकि हमें नीद आ रही थी, मुती. आज आप इस भाद दी? अंदकार में क्यों बैठी हो? ऐसे कैसे सो सकती हो? अब तक तो आपने भोजन भी नहीं किया है. जरा देखें तो, कहें जवर तो नहीं चड़ा. नहीं, जवर तो नहीं है. फिर क्या बात है? क्या हुआ जोधा? आप इतने उदास क्यों हूँ? नहीं जानते, मुती. कभी कभी हमारे मन को क्या हो जाता है? क्यों हो जाता है? हमें स्वयम भी समझ नहीं आता हूँ. शेंशाम से क्रोधे थे, हमसे मिलना नहीं चाते. समझ में नहीं आता कि यह सच है, यह हमारा ब्रह्म है. क्या बात है, जलाल? आजा बहुत परिशान लग रहे हैं. आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, रुकईया? जलाल, हम दोनों बचपन के साथ ही हैं. आपका चेहरा देखकर ही हम सब समझ जाते हैं. कई दिनों से देख रहे हैं, आप जोधा बेगम से, खिचे-खिचे से, दूर-दूर से हैं. क्या जोधा बेगम ने आपको ठेस पहुचाई ह हैं. इस वक्त हम कहा हैं, रुकईया? हमारे ख्वाबगा में. तो फिर हम जोधा बेगम के बारे में बात क्यों कर रहे हैं? हम नहीं जानते थे कि आप आप जोधा बेगम से इस कदर नाराज हैं. देखो, रुकईया. अगर जोधा बेगम के बारे में बात करना चाहती हो त अजय खुद बात करो हम से बात मत करो अरे नहीं जलाल हम तो हम तो पस यूँ ही कह रहे थे आप आप बैठिये ना चली यह सब छोड़िये अब हम दोनों के अलावा किसी और के बारे में बात नहीं करेंगे चलिये ना खेल-खेलते हैं अब आपकी बारी अगली चाल चलने के लिए हमें एक और जाम की सरूरत है जोधा हम आपकी सकी है हमारे होने के बाद भी कि अपकिलापन अनुभफ करते हैं तो फिर हमारे यहां होने का कोई लाब नहीं है मोती तुम तो रहो हमारे पास हमें अमस्वयम नहीं पता कि हमें क्या हूआ फिर हम तुम्हें कैसे बतां आप कहके थो देखो क्या पता हम दोनों मिलकर आपकी समयश्या का हरन निकालने तब शेंशा ने हमारे सामने रुकाय पेगम के लिए संदेशा भिशवाय था कि आज रात वो उनके कक्ष में जाएंगे हम चानते हैं कि वो शेंशा है पर रुकाय पेगम उनकी पत्नी है फिर भी हमें इतना बुरा क्यों लग रहा है मोती बड़ी विचितर से भावना है यह तो जोधा यह विचितर भावना नहीं है यह तो बहुत āच्छी बात है यह क्या कह रही हो तुम यहां में रोना आ रहे हैं हमारा कलेजा भर गया औँर तुम शेहन्शा ने हमसे एक दिन कहा था कि यदि हमें उनसे प्रेम होता और वो किसी और पेगम के कक्ष में जाते तो क्या हमें बुरा लगेगा वो आपने उनसे क्या कहा यही कि लिश्यत ही बुरा लगेगा बहुत बुरा लगेगा ये जानते हुई कि आप शेहन्शार आपके सेक्डो रानिया है और सबके साथ समय बितान आपका कर्तब भी है फिर भी पत्नी होने के नाते हमें बहुत बुरा लगेगा तो आपको बुरा लगता और अब आपको बुरा लगता है हमें लगता है जोधा कि अब आपको आपके प्रश्न का उत्तर मिल गया है सच जलाल हमें आपके साथ वक्त बिता कर बहुत अच्छा लगा बहुत खुशी मिली हमें भी रुकेया और आपसे खेल में जीत कर तो हमें और भी खुशी मिलती है तुम भले इस खेल में माहिर हो रुकेया लेकिन ये खेल जोधा वेगम तुमसे बहतर खेलती आप ही ने कह था ना जलाल कि अब हम किसी और के बारे में बात नहीं करेंगे तो आप खुद जोदा बेगम के बारे में क्यों बात कर रहे हैं अम उनकी बात नहीं कर रहे हैं हम तो बस खेल खेले के तरीके के बारे में बात कर रहे हैं सच कहें जलाल आप इस वक्त परेशान हैं और और हम जानते हैं कि आप परेशान हैं लेकिन लेकिन हमें वजय नहीं पता बताईए ना जलाल ऐसी क्या बात है जो आप हमसे छिपा रहे हैं ऐसी क्या वजय है जो आप इतने परेशान हैं अमारे पूछनें के बावचूद उन्होंने हमसे जूट कहा हमने अपनी आँखों से देखा था और हमसे जूट पर ताष्ट नहीं हो रहा है जलाल हमें नहीं लगता कि जूधा बेगम आपसे जूट बोल सकती है यह आपकी गलत फैमी है हमने इपनी आँखों से देखा ता रुकया उसके बावजूद वो हमसे जूट बोल रही है जलाल एक औरत सिर्फ दो ही सूर्तों में जूट बोल सकती है या तो वो सच छुपा कर सामने वाले को तकलीफ नहीं देना चाहती या तो वो सच बताने से डरती है कुछ गलत करके उसे चुपाने की कोशिश करती है अरकिस नहीं रुकया जोदा बेकम कभी कुछ गलत नहीं कर सकती है ठीक है अगर आपको ऐसा लगता है तो यही सही यह लीजे जाम पीजे और थोड़ा आराम कीजे एक आदमी को एक औरत सबसे जादा नफरत तब होती है जब उसे उस पर शक होता है यह शक हमारी जीत के लिए अच्छा है पस्टा एक हम यही जादा है झाद होता है झाद ही और आपको नापको नहीं को नहीं पखके होता है जाद है तक कि बोस्मा यहीं पु Nepर नहीं जादाइ। अपको जादाब जादेग्स फ्रेवां कर दोजे को दोब्द्द्स कर दो झाल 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 यह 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 क्या रहे हैं? जानती है ना आप हम आपको बसंद करते हैं थात्र प्संद मे करते हैं कर भीं आता है Fenzen यह kता है यह प्रॉप्र झाटस ये लॉख कर मों सृदय करें लुख ना पीछ ये लुख भी में ये अने अीं यह खूद जैंचा हम आपको बहुत सम्मान करते हैं आप हमारा आचल छोड़िये छोड़िये आप क्योंछ ओल जियुटस रहुत सम्मान करने कर दोड़िये आपके को अपक। पिश्ली बाच अब आप आये थे हमने आपको दखेला था हुजूर लगता है सो गई है मशाल बुझा रहा हुजूर बख्षी बानो बेगम सो गई है अनतहा हमें अफसर मिली गया जिसके लिए हम यहां आये थे हम अभी जाकर उस विश्वास खाती को खोजेंगे जो शेहनशा पर आक्रमन करवाना चाहता है हुजूर लगता है इतने बड़े मेल में हम उसे डूनेंगे कैसे जितना हम सोच रहे थे यह इतना सरल नहीं है कौन है वहां कौन हो तुम और यहां इस वत क्या कर रहे हो हम बक्षी वानों बेगम की खास क्वाज़स आ रहा हैं दिलावर खान वो तो ठीक है पर इस वक तुम यहां क्या कर रहे हो वो बक्षी वानों बेगम पेट से हैं न तो बावर्ची खाने जा रहे थे उनको कभी भी भूख लग सकती है अब जाओ यहां से हरम में बहुत पहरा है हम करें तो करें क्या यहां इतने सारे कक्षें यहां कुछ मिलना भूसे मेसुई ढूड़ने जैसा होगा और हम किसी से पूछ भी नहीं सकते हमें लगता है हमें लौट जाना चाहिए पहरे राने एक बार हमें देख लिया है दिलावर खान दिलावर खान क्याम आपसे पूछ सकते हैं तुम इतनी रात को इस वक्त यहां क्या कर रही हूं मुआफी वजीर आलिया बावर्ची खाने गए थे बक्षी बानों बेगम के लिए कुछ लेने जा रहे थे रास्ता भटक गया था जितना सुचा था तुम उससे भी कई ज्यादा होश्यार निकले सुचामल रास्ता भटकने वाले अक्सर घलत जगे पहुंच जाया करते हैं दिलावर खान याद रहें यह शेहनशा का हरम है मुगल सल्तनत का बाजार नहीं किसी भी वक्त यहां भटकने के लिए कोई भी अ सकता है बावर चिखाना ढूंडने में दिकत हो गई हो कोई बात नहीं अगली बार ऐसे गुस्ता कि मत करना गुस्ता की मुआफ हुजूर आप तो बेहर रहम दिल हैं आइंता इसी गलती नहीं होगी इसाज़त देंगे रुको को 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 कि दिलावर खान हुजूर आपने अभी हमारे सवाल के जवाब में क्या का याद रखूंगा हमारे याद तो अकसर याद रखूंगा ऐसी बाते तो मर्द किया करते हैं हमारे याद जितने भी ख्वाजा सरा हैं वह अपने आपको औरत समझती हैं और वो कहते हैं कि याद रखूंगी दिलावर खान तुमने याद रखूंगा ऐसे क्यों बोला जी वो हम ख्वाजा सारा ऐसे बोलते हैं पर बाकी के लोग तो हमसे मर्दों की तरह ही बात करते हैं ना तो फिर हो गया था इसाज़त दें माल बाल बचा हम तुमारी ये चाले बहुत अच्छे से जानते हैं सुजामल पर अभी तुम हमारे काम के महरे हो जब तक फायदा होगा खेलने देंगे तुमें हम उस दिन का इंतजार कर रहे हैं जिस दिन तुम बिगम 14 के करीब जाओगे अपना आखरी दाव खिलने के लिए हम वहां मौजूद होंगे सुजामल कर दो